कहानी इकतीस, गंगावतरण। कभी कभी एक छोटी सी घटना बहुत बड़े कार्य का कारण बन जाती है। सत्यव्रत के वंशधरों में महाराज सगर बड़े प्रतापी और पुण्यात्मा थे। संपूर्ण भूमंडल में उनका राज्य फैला हुआ था। बड़े बड़े शूरवीर और राज्याधिकारी भी उनके समक्ष मस्तक झुकाते थे। कहते हैं महाराज सगर के साठ हज़ार पुत्र थे। महाराज सगर का राज्य जब संपूर्ण भूमंडल पर फैल गया तो उन्होंने अश्वमेध यज्ञ का आयोजन किया। यज्ञ का घोड़ा छोड़ा गया। सगर के साठ हज़ार पुत्र घोड़े की रक्षा के लिए उसके पीछे पीछे चलने लगे। महाराज सगर ने जब अश्वमेध यज्ञ की रचना की तो इंद्र के मन में ईर्ष्या उत्पन्न हो गई। उसने मन ही मन सोचा, यदि सगर का अश्वमेध यज्ञ पूर्ण हो गया तो वे उसके बराबर हो जाएँगे। अतः इस यज्ञ को पूर्ण नहीं होने देना चाहिए। इंद्र ने यज्ञ में विघ्न डालने के उद्देश्य से यज्ञ के घोड़े को चुरा लिया। उसने यज्ञ के घोड़े को ले जाकर उस जगह बाँध दिया जहाँ कपिल मुनि का आश्रम था और जहाँ वे बड़े तप में संलग्न थे। आजकल उस स्थान को गंगा सागर कहते हैं। इंद्र ने जब घोड़ा चुरा लिया तो घोड़े की रक्षा के लिए नियुक्त सगर के साठ हज़ार पुत्र उसकी खोज करने लगे। सगर के सभी पुत्र घोड़े की खोज करते हुए उसी स्थान पर आ पहुँचे जहाँ कपिल मुनि तप में निमग्न थे। यज्ञ का घोड़ा मुनि के पास ही बंधा हुआ था। सगर के पुत्रों ने सोचा, हो न हो यही मनुष्य घोड़े का चोर है। घोड़े को चुराकर अब मुनि का ढोंग करके बैठा है। फलतः सगर के पुत्र मुनि के प्रति अपशब्दों का उच्चारण करने लगे। सगर के पुत्रों के अपशब्दों को सुनने से कपिल मुनि के हृदय में क्रोधाग्नि उत्पन्न हो उठी। उन्होंने आँखें खोलकर सक्रोध सगर के पुत्रों की ओर देखा। आश्चर्य! सगर के सभी पुत्र मुनि की क्रोधाग्नि में जलकर भस्म हो गए। कुछ देर पूर्व जहाँ साठ हज़ार राजकुमार खड़े थे, वहाँ भस्म का ढू खड़ा हो गया। महाराज सगर ने अपने पुत्रों की बड़ी खोज कराई, किंतु कहीं कुछ भी पता न चला। महाराज सगर की एक दूसरी रानी और थी, जिसका नाम केशिनी था। महाराज सगर के स्वर्गवासी हो जाने पर केशिनी के पुत्र असमंजस ने अपने पितृव्यों का पता लगाने का प्रयत्न किया, किंतु उसे भी कोई सफलता प्राप्त नहीं हुई। तदुपरांत असमंजस के पुत्र अंशुमान और अंशुमान के पुत्र दिलीप ने भी इस दिशा में बड़ा प्रयत्न किया, किंतु उन्हें भी सफलता प्राप्त नहीं हुई। दिलीप के पुत्र का नाम भगीरथ था। भगीरथ बड़े प्रतापी और बड़े पुण्यात्मा थे। संपूर्ण घटना का विवरण सुनने के पश्चात उन्होंने दृढ़ प्रतिज्ञा की कि चाहे जो भी हो, वे अपने पितृव्यों का पता लगा करके ही रहेंगे।
महाराज भगीरथ रथ पर सवार होकर अपने पितृव्यों का पता लगाने के लिए राजधानी से निकल पड़े। महाराज भगीरथ इधर उधर घूमते हुए कपिल मुनि के आश्रम में पहुँचे। आश्रम के बाहर मुनि तप में निमग्न थे। यज्ञ का घोड़ा उनके पास ही बंधा हुआ था। कपिल मुनि के पास यज्ञ के घोड़े को देखकर महाराज भगीरथ ने सोचा, हो ना हो, उनके पितृव्य यहाँ आए होंगे। वे बड़े ही साधु प्रकृति के मनुष्य थे। वे अपने पितृव्यों का पता लगाने के लिए कपिल मुनि की प्रार्थना करने लगे। महाराज भगीरथ की प्रार्थना से कपिल मुनि प्रसन्न हुए। उन्होंने आँखें खोलकर भगीरथ की ओर देखते हुए प्रसन्न मुद्रा में कहा, राजन, मैं तुम्हारी सज्जनता से तुम पर प्रसन्न हूँ। तुम्हारे पितृव्य अपने बुरे आचरणों के कारण मेरे क्रोधाग्नि में जलकर भस्म हो गए हैं। ये जो ढू दिखाई पड़ रहा है ना, उन्हीं की भस्मों का है। यदि तुम उनका उद्धार करना चाहते हो तो तुम्हें स्वर्ग से गंगा जी को पृथ्वी पर लाना होगा। गंगा जी के पवित्र जल के स्पर्श से ही तुम्हारे पूर्वजों का उद्धार हो सकता है। कपिल मुनि के द्वारा अपने पितृव्यों का हाल जानकर महाराज भगीरथ को बड़ा दुख हुआ। उन्होंने मन ही मन में प्रतिज्ञा की, भले ही उनकी साँसें क्यों न टूट जाएँ, किंतु वे अपने पूर्वजों की सदगति के लिए गंगा जी को स्वर्ग से अवश्य पृथ्वी पर लाएँगे। महाराज भगीरथ राज्य का प्रबंध मंत्रियों को सौंपकर हिमालय के प्रांगण में जाकर तप करने लगे। अन्य जल छोड़कर कठिन तप करने लगे। उन्होंने बहुत दिनों तक कठोर तप किया, किंतु महाराज भगीरथ का तपासन हिमालय की तरह दृढ़ रहा। प्रचंड आंधियाँ आई, प्रलय वृष्टि हुई, पत्थर बरसे और बिजलियाँ भी कड़की। तब उनके कठोर तप से गंगा जी प्रसन्न हुई। उन्होंने प्रकट होकर कहा, राजन, मैं तुम्हारे तप से प्रसन्न होकर धरती पर आने के लिए तैयार हूँ, किंतु प्रश्न ये है, जब मेरी प्रचंड धारा स्वर्ग से धरती पर गिरेगी तो कौन उसे रोकेगा? यदि उसे रोका नहीं गया तो वो पृथ्वी की सतह को तोड़कर पाताल लोक में चली जाएगी। गंगा जी के कथन को सुनकर महाराज भगीरथ चिंतित हो उठे। वे चिंता भरे स्वर में बोले, फिर मैं क्या करूँ माँ? गंगा जी भगीरथ के साहस और पुरुषार्थ पर प्रसन्न थीं। उनके प्रेम और उनकी भक्ति ने भी गंगा जी को पुलकित कर दिया था। वे प्रसन्न मुद्रा में बोली, राजन, मेरी प्रचंड धारा को रोकने की शक्ति शिवजी के अतिरिक्त अन्य किसी में नहीं है। तुम तप के द्वारा उनको प्रसन्न करो। यदि वे प्रचंड प्रवाह को रोकने के लिए उद्यत हों तो मैं धरती पर आकर तुम्हारी अभिलाषा अवश्य पूरी करूँगी। गंगा जी के कथन से भगीरथ को बड़ी प्रेरणा और बड़ा उत्साह प्राप्त हुआ। वे शिवजी को प्रसन्न करने के लिए तप करने लगे। महाराज भगीरथ ने शिवजी को प्रसन्न करने के लिए भी कठोर तप किया। शिवजी प्रसन्न हुए। उन्होंने भगीरथ से कहा, मैं गंगा की प्रचंड धारा को अपने सिर पर लेने के लिए उद्यत हूँ।
जब शिव जी गंगा की प्रचंड धारा को अपने शीश पर लेने के लिए तैयार हो गए तो गंगा जी हर हर शब्द करती हुई स्वर्ग से चल पड़ी। गंगा जी स्वर्ग में मंदाकिनी के नाम से प्रवाहित होती थीं। कोई कोई कहता है कि गंगा जी ब्रह्मा जी के कमंडलू से निकली हैं। इसके विपरीत किसी का कथन है कि गंगा जी भगवान विष्णु के पैरों के नख से निकली हैं। जो भी हो, आखिर गंगा जी धरती की ओर चल पड़ी। भगवान शंकर अपने दोनों पैरों को जमाकर धरती पर खड़े थे। वे आकाश की ओर देख रहे थे। उनकी जटाएँ खुली हुई थीं। गंगा जी भगवान शंकर के मस्तक पर गिरकर उनकी जटाओं में समाविष्ट हो गईं। गंगा जी की एक बूंद भी धरती पर नहीं गिरी। गंगा जी को शिव जी की जटाएँ इतनी प्रिय लगी कि वे धरती पर आना ही भूल गईं। शिव जी ने गंगा जी की प्रचंड धारा को अपने शीश पर धारण किया। अतः वे उसी दिन से गंगाधर कहे जाने लगे। गंगा जी जब शिव जी की जटाओं के प्रेम के जाल में उलझ गईं तो भगीरथ के समक्ष पुनः एक समस्या उत्पन्न हो गई। अब वे क्या करें? वे अब कौन सा उपाय करें जिससे गंगा जी धरती पर प्रवाहित हों? महाराज भगीरथ शिव जी को प्रसन्न करने के लिए पुनः तप में संलग्न हुए। उन्होंने पुनः बहुत दिनों तक तप किया तरह तरह के कष्ट भी उठाए। उनके तप से शिव जी प्रसन्न हुए। उन्होंने गंगा जी को अपनी जटाओं से मुक्त कर दिया। फलतः गंगा जी हर हर शब्द करती हुई प्रवाहित हो उठी। वे हिमालय के गोमुख से बाहर निकलकर धरती पर प्रवाहित हो उठी। उनका प्रचंड प्रवाह पत्थरों को तोड़ता हुआ बड़ी बड़ी शिलाओं को पीसता हुआ बहने लगा। कुछ दूर आगे जाने पर मार्ग में जह्नु मुनि की कुटिया मिली। गंगा जी अपने प्रचंड प्रवाह में उनकी कुटिया को भी बहा ले गईं। जह्नु मुनि क्रुद्ध हो गए। उन्होंने गंगा जी की गति को अवरुद्ध कर दिया। कोई कोई ये भी कहते हैं कि जह्नु मुनि ने गंगा जी को अपने कमंडलू में भर लिया। जो भी हो, महाराज भगीरथ पुनः संकट में पड़ गए। जह्नु मुनि को प्रसन्न करने के लिए उन्हें पुनः तप करना पड़ा। उनके तप से प्रसन्न होकर जह्नु मुनि ने गंगा जी को गति प्रदान की। ये भी कहा जा सकता है कि उन्होंने गंगा जी को अपने कमंडलू से बाहर निकाल दिया। गंगा जी छलछलाकर बहती हुई प्रस्तर खंडों को तोड़ती हुई बंगाल की खाड़ी की ओर चल पड़ी। गंगा जी को दूसरी बार जह्नु मुनि के द्वारा गति प्राप्त हुई थी, इसीलिए वे उसी दिन से जह्नु तनिया या जानवी कहलाने लगी। एक लोक कथा के अनुसार आगे आगे महाराज भगीरथ घोड़ा दौड़ाते हुए चले और उनके पीछे पीछे चली गंगा जी। जिन जिन मार्गों से महाराज भगीरथ आगे बढ़ने लगे, उन्हीं उन्हीं मार्गों से होकर गंगा जी बहने लगी। महाराज भगीरथ गंगा जी को उस स्थान पर ले गए जहाँ कपिल मुनि के आश्रम के पास उनके पूर्वज भस्म के ढूह बन गए थे।
गंगा जी के पवित्र जल के स्पर्श से उनके पूर्वजों का उद्धार हो गया। वे स्वर्ग चले गए। जो भी हो, गंगा जी गोमुख से बाहर निकलकर हज़ारों किलोमीटर दूर बंगाल की खाड़ी में जाकर समुद्र में मिल गईं। वे जिस स्थान में समुद्र में मिली, उसे आजकल गंगा सागर कहते हैं। वहाँ कपिल मुनि का मंदिर आज भी बना है। प्रतिवर्ष मकर संक्रांति के दिन लाखों श्रद्धालु वहाँ आते हैं। गंगा सागर में स्नान करते हैं, कपिल मुनि का दर्शन करते हैं और गंगा अवतरण की इस कथा को कहते और सुनते हैं। व्यास जी के अनुसार, जो मनुष्य प्रेम से गंगा अवतरण की कथा को कहता और सुनता है, वो तीनों प्रकार के तापों से मुक्त हो जाता है। कहानी इकतीस, गंगा अवतरण समाप्त।